हालो स्ट्रेंट्स वेल्कम टुट्ट्री पुट्रेंट आज हम स्टार्ट करेंगे एक निव चैप्टर इस केमिकल बॉंडिंग तो इससे पहले हम चैप्टर जो कर चुके हैं तो उसके जो वीडियो से हैं वह आपको मिल जाएंगे प्ले लिस्ट पे लगए हुए तो आप उसको वहाँ से देख सकते हैं तो आज कामारा टॉपिक रहेगा चैमिकल बॉंडिंग चैमिकल बॉंडिंग तो जो भी लोग पैन लेके बैठ जाओ और उसके प्रापर नोट्स बनाओ जिससे की वह आपको बाद में भी काम आएगा ठीक है रिविजन के टाइम वह बहुत फास्ट होगा अगर आपके खुद के लिखे वे नोट्स होंगे तो वह ज्यादा बेटर समझाते हैं हमें तो सभी लोग अप बॉन्ड जो है क्या करता है डिनोट्स अट्रेक्शन कि किसी दो चीजों के बीच में क्या हो रहा है एक अट्रेक्शन हो रहा है जैसे हमारी फैमिली में और हमारे में क्या होता है बॉन्ड होता है तैसा है नहीं कि हम किसी धागे से बदे बे घूम रहे हैं मगर वह एक ऐस तो यह रिखता नहीं है, तो कंपकल में भी कुछ ऐसा ही होता है, कि जो force होता है, molecules जो होते हैं, उसमें लग रहा होता है, means, atoms की बीच में क्या होता है, force लग रहा होता है, मगर वो visible नहीं होता, तो वो force जो की इन दो atoms को साथ में रखे हुए है, that is called a bond, ठीक है, जिसके बज़े से ये दो atoms हैं, ये साथ में मिलके रह रहे हैं, वो जो force लग रहा है, that is a bond, ठीक है, तो synthesis की definition है, ठीक है, अब देखो bond का जो classification होता है, bond का classification हम बहुत अलग लग तरीकों से करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पूर हम तरीका यूस करेंगे, we use the term, energy, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, klasification बढ़ खते हैं पहले, classification of bonds, ये bonds का हम लोग डेका कैसे-कैसे classified किया हुआ है, तो सबसे पर देखो, जो हम classification करेंगे, वोग करेंगे, हम on the basis of, on the basis of energy energy के basis वं Bond का classification करेंगे तो सबसे पहला देखो तीन पार्ट मों इसको कर सकते हैं कुछ ऐसे Bond होते हैं इसको तोड़ने के लिए बहुत कम एनर्जी चाहिए होती है कुछ ऐसे Bond होते हैं इसको तोड़ने के लिए फिर ठक एनर्जी चाहिए होती है और कुछ ऐसे bond होते है जिनको तोड़ने के लिए बहुत जाला energy चाहिए होती है तो ऐसे compound जिनको तोड़ने लिए कम energy चाहिए होती है तो कितनी चाहिए होती है तो हमने एक बनाया है criteria कि less than 8 kJ per mole ठीक है second वाला है 8 से 42 kJ per mole और third वाला है more than 42 kJ per mole तो हमें इतनी इतनी energy चाहिए होती है किसी भी bond को break करने के लिए इसमें कौन को सी चाहिए है देखो जो less than 8 kJ per mole है इसमें तो आएंगी हमारे wonderful forces wonderful forces तो wonderful forces जो होते हैं बहुत weak होते हैं और उनको तोड़ने के लिए जो energy चाहिए होती है जो बहुत ही कम amount में चाहिए होती है तो less than 8 kJ per mole के कौन आते हैं wonderful forces आते हैं 8 to 42 kJ per mole में यहां पर आते हैं हमारे पास hydrogen bond तो जो hydrogen bond होता है यह comparatively wonderful forces से strong होता है और उसको break करने के लिए 8 to 42 kJ per mole energy required होती है third type के होते हैं जहां पर हमें more than 42 kJ per mole की energy चाहिए होती है तो इसमें हमारे पास तीन टाइप के इंट्रेक्शन आते हैं first is the ionic bond second is covalent bond and third is coordinate bond coordinate bond coordinate bond का ही दूसरा नाम होता है dative bond ठीक है coordinate bond का ही दूसरा नाम होता है dative bond तो यहां पर तीन टाइप के इंट्रेक्शन आ गए ionic bond covalent bond coordinate bond और dative bond तो basic energy के base पर हम यह तीन टाइप के classification कर सकते हैं first जिसमें इसको break करने के लिए less than 8 kJ per mole चाहिए हो दूसरा 8 to 42 kJ per mole चाहिए हो और third one is more than 42 kJ per mole चाहिए हो क्या क्या factor होती है जो उनको effect करते हैं बनने में देखो one of our forces में इसको हम जो chapter 5 है chapter 5 में पढ़ते हैं देखो इसमें आते कौन को इसे interaction है dipole dipole iron dipole dipole induced dipole जिसके अलावा London forces और London forces का ही दूसरा नाम होता है dispersion forces तो यह wonderful interaction होती है तो इनको हम बाद में पढ़ेंगी chapter 5 की starting का ही यह topic है तो यहाँ से हम जो topic start करेंगे वो start करेंगे हम ionic bond तो सबसे पहले जो topic पढ़ेंगे हम इस chapter में that is ionic bond ठीक है तो ionic bond जो होता है 10th plasma में इसके बाद में कुछ-कुछ पढ़ा हुआ है यह 9th plasma में इसमें से कुछ-कुछ आता है तो सबसे पहली बात तो कि ionic bond जो है होता क्या है ठीक है तो इसको जो definition है वो है the bond formed between formed between two atoms due to complete transfer of electron due to complete transfer of electron is called ionic bond तो जिसमें electrons का complete transfer हो जाता है और उससे में जो bond बनता है that is called ionic bond covenant में क्या होता है sharing होती है ionic में क्या होता है there is a complete transfer of electron between the atoms participating ठीक है like example अगर हम लें तो like suppose को मेरे पास NaCl है ठीक है तो NaCl बना कैसे होगा अगर मैं sodium को देखूँ तो sodium को number कितना होता है 11 configuration इसका अगर हम देखें देखो sodium में this is the nearest noble gas और chlorine में अगर वो एक electron रिसर्ट कर ले तो 18 भी पहुँच जाएगा ठीक है और sodium अगर एक electron छोड़ दे तो वो noble gas के पास पहुँच जाएगा तो sodium क्या करता है sodium अपना एक electron रिलीस कर देता है ठीक है तो दोनों के बीच में जो interaction लगा और उससे जो bond क्रेट हुआ that is called ionic bond ठीक है तो दो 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 the bond form between two atoms due to complete transfer of electron इसमें क्या होता है electron पूरा का पूरा transfer हो जाता है sodium क्या कर रहा है अपना जो electron है उसको transfer कर दे रहा है bond formation हो रहा है ठीक है दूसर example देख लेते हैं like suppose करो मेरे पास mgCl2 है तो magnesium जो है क्या करता है दो electron short देता है और कहां जाता है ये mg2 plus की state में आ जाता है जो chlorine है तो दूसर chlorine है क्या करते है इन एक एक electron को accept कर लेते हैं और accept करके क्या बना लेते हैं ये mgCl2 बना लेते हैं ठीक है तो mgCl2 में कौन सा bond होता है ionic bond होता है ठीक है इसके लाबाँ बहुसर example होते है like we can say KCl NaCl में देख लिया aluminum fluoride तो इस सब जो compounds हैं ये all are ionic ठीक है देखो इसमें common क्या है कि हमारे पाइस एक metal है और एक non-metal है means जो bond बन रहा है किसके बीच में बन रहा है एक metal और एक non-metal की बीच में बन रहा है तो क्या हम बोल सकते हैं कि the bond formed between the bond formed between a metal and a non-metal is ionic तो जनरली ये बाद सही होती है मगर जनरली में सारी चीज़े नहीं आती है तो the bond form between a metal and non-metal एक metal and non-metal की बीच में बन बनेगा वो क्या होगा ionic होगा but this is not always true like हम example लेते हैं and this is important one ठीक है like suppose फो मेरे पास NH4Cl है देखो this is ammonium this is chlorine दोनों क्या है they both are non-metal they both are non-metal ठीक है NH4 plus तो इसमें क्या कर रखा है कि electron अपना छोड़ रखा है closing क्या करेगा उससे एक electron को accept कर लेगा इन दोनों के बीच में जो bond बनेगा उट्या बनेगा NH4Cl तो it is a anti-compound ठीक है और दोनों कैसे compound है जो participate करते हैं इसमें दोनों जो atoms है they are non-metals ठीक है so जो NH4Cl है it behaves as it behaves as alkali metal alkali metal की तरहे behave करता है हाला कि इसमें जो दोनों को participating elements हैं they both are non-metals ठीक है उपरवले जो examples हैं ये वाले NaCl और MgCl2 इसमें क्या देखा था हम ने कि जो compound है वो एक metal है दूसरा non-metal है ठीक है तो हम जो definition है उसको generalize करके बोले तो we can say कि the bond form between a metal and non-metal is called ionic bond ठीक है but it's not always completely true like in case of NH4Cl so we can say the bond form between two atoms due to complete transfer of electron तो transfer of electron जो है complete हो जाता है it can be between the two metals or it can be between the two non-metals ठीक है तो इस सरे से जो ionic bond है बनता है ठीक है तो को next week फिर भी जैसे कुछ बच्चों पिसमें डाउट रहता है तो वो टॉपी भी देख लेते हैं कि how to determine the formula how to determine the formula of a ionic compound जो भी ionic compound होते हैं उनका formula जो है वो कैसे बनाते हैं देखो तो जो क्रिस क्रॉस रूल आप 9th class में सीखा होगा जो नहीं सीखा है वो बच्चे देखने हैं अभी like sodium है और chlorine है हमें जो ions है जो participate कर रहे है bond formation है उनकी valency पता होने चीए जिन लोग को आता है वो लोग video script करके आगे जा सकते है और आगे वाला पाट देख सकते है तो जो sodium है उसकी valency एक होती है chlorine की valency भी एक होती है यह sodium गया इसके पास और यह एक गया chlorine के पास तो यहां पर क्या हो गया Na और Cl single-single है ठीक है like मुझे बनाना है magnesium और chlorine तो chlorine की valency कितनी होती है 1 magnesium की valency कितनी होती है group 2 से आता है group 2 के सारे जो elements होती है कितनी होती है? 2 होती है. तो यह गया इसके पास और यह cross आके इसके पास हो गया. ठीक है? तो formula क्या बन गया इसका? MgCl2. इसका लबाँ like aluminum है मेरे पास और chlorine है. aluminum को resiliency कितनी होती है? 3? chlorine की 1, aluminum इसके पास और यह इसके पास. तो क्या formula बन गया? AlCl3. तो इस तरह से हम bond form कर सकते है light मेरे पास calcium है और phosphate तो इसके balance होती है 3 होती है calcium के balance कितनी होती है 2 तो अगर मैं Chris Cross rule लगाऊं इसमे तो यह 2 गया phosphate के पास और यह 3 गया calcium के पास तो formula जो बनेगा इस case में वो बनेगा CA3 PO4 और whole का twice तो इस तरह से हम किसे भी compound के formula बना सकते है like next देखेंगे एक example मेरे पास बनाना है calcium sulfate का तो sulfate की balance कितनी होती है 2 होती है और calcium balance कितनी होती है यह भी 2 तो 2 से 2 कड़ जाएगा और formula simply क्या जाएगा CA SO4 तो इस तरह से हम बहुत सारे compound है अगर हम उनके जो ions है ions की balance ही पता है तो we can easily form the compounds ठीक है कुछ element ऐसे होते है जिनकी oxidation state होती है variable होती है ठीक है तो जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे वैसे वैसे आपको पता चलता जाएगा ठीक है like जो कुछ anions होते है जो अगर हम बात करें cations की तो cations में तो generally आपको जो balance होती है ठीक है like group 1 के जो element है उनकी balance कितनी होती है plus 1 group 2 के जो element है उनकी balance होती है plus 2 जो 13 group है इनकी balance होती है 3 15 group में non-metal start हो जाते है 15, 16 और 17 15 group में nitrogen family है balance कितनी होती है 3 system group में oxygen family balance कितनी होती है minus 2 और halogenes के balance कितनी होती है that is minus 1 ठीक है इसके बीच में जो आते है वो आते हैं हमारे पास transition element transition elements ठीक है जैसे इस candium से लेकर और जो copper वारी series है वो और इसके नीचे पूरे element तो ये जो element होती है oxidation state is variable oxidation state is variable तो इनकी कोई एक common oxidation state नहीं होती है ठीक है जैसे बहुत common example Fe2 plus और Fe3 plus आरे जो है इसके दो oxidation state है ठीक है plus 2 is called ferrous और plus 3 is called ferric तो कमिस्टर में क्या होता है किसी भी element की जो कम वाली state होती है ठीक है less number वाली oxidation state होती है उसके असम क्या लगाते है S लगाते है और जो more number वाली oxidation state होती है उसके असम क्या लगाते है 1 लगाते है तो कम वाली के साथ S ज्यादा वाली के साथ 1 जैसे Fe2 plus और Fe3 plus Fe4 plus को हमने क्या गाहा ferrous और 3 plus वाली को क्या क्या हा ferric ठीक है ऐसी copper single plus और copper two plus this is called cupress and this is called cupric तो एक आया ज्यादा वाली state के साथ और अस आया कम वाली state के साथ ठीक है similarly अगर मेरे पास sn two plus है और sn four plus है तो two plus is called spanish and four plus is called spanish ठीक है तो ज्यादा वाली state है क्या आया end में एक आया कम वाली state है क्या आया अस आया तो chemistry में जो किसी भी element के जो कम वाली oxidation state होती है उसके साथ क्या लगता है अस लगता है और ज्यादा वाली oxidation state के साथ क्या लगता है एक लगता है ठीक है ज्यादा वाली के साथ एक और ज्यादा वाली oxidation state है उसके साथ S, ठीक है, तो याद रखना है USIC, कम वाली के साथ S, ज्यादा वाली के साथ 1, ठीक है, तो इससे रैसे हम देख सकते हैं, कि जो formula है, ID compounds हम कैसे कैसे बना सकते हैं, ठीक है, कुछ common anions है, उसकी जो balance है, वो हम लिख लेते हैं, ठीक है, हला कि आपको जैसे आप chemistry आगे बढ़ते जाओगे, वैसे वैसे आपको यह पता चलता जाएगा, मगर फिर भी हम for knowledge लिख लेते हैं, ठीक है, जो anions होते हैं, हम जो लिख रहे हैं, we are writing only the general oxidation state, जो oxidation state है, वो बहुत सारी हो सकते हैं, मगर हम general लिख रहे हैं, जो generally use करते हैं, like, जो halogens होते है, फ्लोरो, फ्लो हैं, oxide is O minus minus, ठीक है, nitride is N3 minus, 3 होती है, इसके oxidation state, ठीक है, इसके अलावा, N3 single minus, this is called azide, ठीक है, तो जैसे इसका formula बनाना हो, sodium azide, तो sodium azide का हो जाएगा, NaN3, ठीक है, this is important, ध्यान रटना, azide ion, जो azide ion का formula हो, वो क्या होता है, N3 single minus, ठीक है, इसके अलावा, like, मेरे पास, SO4 है, तो it is called sulfate, ठीक है, minus कितना होता है, इसके पार 2 minus होता है, SO3, 2 minus, it is called sulfite, ठीक है, S2O3, 2 minus, it is called thiosulfate, NO2, it is nitride, NO3 single minus, it is called nitrate, ठीक है, to sulfate, sulfite, thiosulfate, nitride, nitrate, ठीक है, MnO4 single minus, it is called permagnate, इसके अलावा, MnO4, 2 minus, it is called magnate, CRO4, 2 minus, CRO4, 2 minus, CRO4, 2 minus, it is called chromate, CRO4, 2 minus, it is called oxalate, CRO4, 2 minus, it is called oxalate, ठीक है, तो यह कुछ-कुछ common ions हैं, और बाकि जैसे जैसे आप chemistry में आगे बढ़ते जाओगे, आपको बहुत सरे compounds मिलते जाएंगे, और आपको उनकी जो common oxidation state है, यह आपको याद होती जाएंगे, ठीक है, तो these are सर्फ general ones, ठीक है, तो यह मारे पास ionic bond से related कुछ exotopic थे, ठीक है, next topic is conditions to form an ionic bond, एक ionic bond को form होने के लिए, क्या-के condition होनी चाहिए, ठीक है, देखो, तो सबसे पहला, हमारे पास, एक term होती आनेशे enthalpy, एक होती है, electron gain enthalpy, ठीक है, तो यह दो इसमें term यूज़ रने वाली है, देखो, आनेशे enthalpy क्या होता है, electron removal, electron removal, और electron gain enthalpy क्या होता है, electron को gain करना, ठीक है, अब देखो, अगर मेरे पास कोई भी ionic compound बनना है, कोई भी ionic compound बनना है, तो उसमें क्या होना चाहिए, जो element है, लाइक हम example ले लेते हैं, NACR के example ले लेते हैं, तो N क्या करने वाला है, electron को accept करने वाला है, तो sodium जितना असाने से electron छोड़ देगा, उतना अच्छा है, और chlorine जितना असाने से electron ले लेगा, उतना अच्छा है, ठीक है, और electron छोडने को क्या कहते हैं, और electron ले लेने को क्या कहते हैं, electron gain enthalpy, ठीक है, दुबारे से देखो, sodium जो है, क्या करने वाला है, sodium is going to leave the electron, तो sodium electron छोडने वाला है, तो अगर sodium electron छोडने वाला है, और अगर वो बहुत असानी से electron छोड़ दे, तो उतना ही असानी से क्या हो जाएगा, अमारे पास anic bond बन जाएगा, chlorine का करने वाला है, chlorine electron लेने वाला है, तो अगर chlorine आसानी से electron ले लेता है, तो यह हमारे लिए बहुत अच्छा होगा, means electron को छोड़ना, आनेश एंथेल्पी कैसी होने चाहिए, कम होनी चाहिए, और electron को आसानी से ले लेना, means, जो electron gain अन्थेल्पी की वाल्यू होगा, कैसी होने चाहिए, ज्यादा होने चाहिए, और electron gain अन्थेल्पी पता होता है मुझे, और chlorine एक electron लेता है, तो इसमें जो electron gain अन्थेल्पी होती है, क्या होती है, it is highly negative, तो जो first electron gain अन्थेल्पी होती है, नेगटिव होती है, तो इलेक्ट्रों के इन्थेलपी कैसी ने चाहिए, ज्यादा with negative sign, इलेक्ट्रों के इन्थेलपी should be more with negative sign, और जो अनेशन थेलपी होनी चाहिए, वो कैसी होनी चाहिए, कम होनी चाहिए, ठीक है, समझाता है, इसे statement form में लिख लेते हैं, ठीक है, तो first point is, the value of अनेशन थेलपी should be low, एक अच्छा इन्थेलपी बनाने के लिए, जो अनेशन थेलपी है, उसकी जो value क्यों चाहिए, बहुत कम होनी चाहिए, अगर कोई metal, आसाने से electron शोड़ देगा, तो वो ज्यादा बेटर अनेशन थेलपी बनाएगा, दूसरा, the value of electron gain enthalpy, the value of electron gain enthalpy should be high with negative value, should be high with negative value, जो electron gain enthalpy है, जो उसकी value होनी चाहिए, बहुत ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है, इसमें negative में, ठीक है, तो ये दो criteria हैं, कि एक ionic bond को form होनी के लिए, क्या condition favorable होनी चाहिए, ठीक है, अगर कोई देखो, तीसरा point आता है, अगर metal है, metal ने electron शोड़ दिया, ठीक है, non metal है, non metal ने electron ले लिया, तो हमारे पास, metal electron शोड़ देगा, non metal electron ले ले लेगा, अब, ये दोनों milk के बना लेंगे, एक compound बना लेंगे, ठीक है, अब देखो, ये जो structure बना, structure और weakens से, जो lattice बना, ठीक है, अब देखो, ये lattice जो है, अगर lattice weak रहा, तो क्या होगा, compound बना, और वो आसाने से टूट सकता है, lattice मेंस क्या होता है, lattice मेंसे structure, कुछ भी आनी इस का कुछ नहीं structure होता है तो अगर structure जो है वह बहुत ही strong है तो structure अगर strong है इसका मतलब जो compound बनाये तो तूटने चाहेगा इसके लाब अगर structure बहुत वीग है तो दो रिक इसलि ब्रेक द ना compound तो कि structure आनी इसका week है तो latest जो है for a good and stable अनिक कंपाउंड लेटिस शुड़ बी वेरी स्टेबल जो लेटिस एंथेलपी है वो क्या होनी चाहिए बहुत जादा स्टेबल होनी चाहिए ठीक है तो तीसरा पंडम जी सकते हैं वो है जी सकते हैं मोर दा लेटिस एंथेलपी मोर स्टेबल दा अनिक कंपाउंड इस थीक है तो यह इंपोर्टन प्वेंट है देखो है हमने यह आज तीन प्वेंट देख लिए सबसे पहला जो अनिशन थेलपी है इस शुड़ भी लो इसके अलावा इलेक्ट्रों गिन थेलपी जो है इस शुड़ भी हाई भी नेगटिव वैल्यू और थर्ड क्या है जो लेटिस एंथेलपी है वो कैसी होने चाहिए वो ज्यादा होने चाहिए ठीक है तो यह तीन प्वेंट मारे पास किसी भी एक अनिक अगर मुझे एक स्टॉंग अनिक कंपाउंड गनाना है तो इसके लिए अनिक थेलपी कम इलेक्ट्रों गिन थेलपी भी नेगटिव वैल्यू ज्यादा और लेटिस शुड़ भी मोर स्टेबल ठीक है तो तीन क्रेटिरिया है ठीक है लेटिस इंथेलपी को अफ्वा डिट इसी में हम बहुंनेबर साइकल पी समझ लेंगी कि बहुंनेबर साइकल वह कैसे कैसे करेंगे तो सबसे पहले जो हम डलते हैं सब्रॉपिक इसको करेंगी अगे explain, ठीक है, that is lattice enthalpy so, lattice enthalpy को कैसे define करेंगे it is defined as the amount of energy released when one mole of ionic lattice is formed from its gaseous constituent ion ठीक है, जब suppose को मेरे पास Na plus gas form में है Cl minus gas form में है तो ये दो निमिल के का बनाएंगे NaCl बनाएंगे और वो कैसे रहा है, gas में मगर घर में हम जो salt use करते हैं, क्या हो gas में आता है हमारे पास बिल्कुल नहीं, वो तो solid होता है मगर यहाँ पर जो Na plus, ये तो gas में होता है Cl minus, Cb gas में होता है तो वगर दोनों चीते gas में हैं, तो ये NaCl है बना, वो भी gas में बनेगा मगर जो हमारे पास आता है नमक, वो कैसा होता है solid होता है, means, इसका हो क्या रहा है जो NaCl gas है, ये किस में convert हो रहा है NaCl solid में convert हो रहा है, तो NaCl gas को NaCl solid में convert करने के लिए जो energy required है वही क्या है that is lattice energy और lattice enthalpy lattice मतलब क्या structure बनना NaCl gas है, तो gas का कोई structure होगा नहीं, gas वहाँ में उट रहोगी, कोई structure लिए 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 it does not have a particular structure मगर जब वो solid form में आ जाएगा तो उसका कुछ structure बन जाएगा like suppose or we can say इस तरह से देखो ये में पास हम एक comment से एक lattice बना लेते है like, देखो NaCl अगर gas में है, तो gas में क्या है NaCl और NaCl है क्या है, सब हवा में उट रहे है ठीक है, इनका कोई particular structure नहीं है तो particular structure नहीं है तो क्या होगा, जब ये cool down होगा तो क्या करेगा, ये structure की form लेगा उसी structure क्या कहते है, lattice कहते है like अगर ब्रिक्स होती है तो ब्रिक्स हैं अपना घर बनाते है तो जब ब्रिक्स fakie हुई है ऐसा ही तो जब ब्रिक्स fakie हुई है, उनका कोई particular structure नहीं है कुछ से ऐसी fakie हुआ हुआ है, कुछ बना नहीं नहीं उसे structure मगर जब उसको एक proper way में arrange किया जाता है तो proper way में arrange करके क्या बन जाता है एक structure बन जाता है तो जो इटे ऐसी अगर हम fakie हुई है तो वो क्या हमारे पास एक random state है और उससे जब हमने combine करके कुछ बना लिया तो वो lattice बन गया तो जैसे इस analogy से आप इसको compare कर सकते है तो lattice basically में इस होता है this is plus minus plus minus plus minus ठीक है तो पहले क्या आता है NACL हावा में उड़ रहा था सारे NACL NACL क्या थे सभावा में थे मगर अब क्या हुआ उसने क्या कर लिया है particular shape acquire कर लिया है और यही जो shape होता है क्या होता है lattice कहलाता है ठीक है तो इस NACL gas को इस NACL solid में आने के लिए जो energy required है that is called lattice enthalpy ठीक है इसको ultra भी define किया जाता है तो ultra means क्या होता है एक तमझे देखा कि NACL gas से कहाँ पर आएगा NACL solid में आएगा इसको नहीं क्या कहा lattice enthalpy उल्टा भी इसको define कर सकते है कि NACL solid को अगर मुझे NACL gas में ले जाना है तो जो energy required होगी वह भी क्या होगी वह भी lattice enthalpy होगी अपर science change हो जाएंगे ठीक है तो इसको देखते है देखो example समझते है suppose what मेरे पास यह कह structure है इस structure को बनने में 50 kJ per mol energy लगी है इस structure को बनने में 50 kJ per mol energy लगी है अगर मुझे इससे तोड़ना है इससे मुझे तोड़ना है तो तोड़ने में कितनी energy चाहिए होगी उतनी ही 50 kJ per mol जितनी energy लेके यह structure बना है उतनी energy मुझे चाहिए होगी इसको तोड़ने के लिए तो NACL मेरे पास था gas warm में और इससे मुझे बनाया था NACL solid तो जो definition लिखी तोड़ने क्या लिखी थी कि तो the amount of energy required to convert one mole of gas to one mole of solid इससे मुझे क्या कहा था lattice enthalpy यह मैं इसको ultra भी define कर सकता हूं the amount of energy required to convert one mole of NACL to its gaseous form NACL solid है इसको gases form में convert करने के लिए जितनी energy चाहिए होती वो भी क्या होती है that is also termed as lattice enthalpy ठीक है तो lattice enthalpy को हम दोनों तरह को से define कर सकते है either gas से जो structure है solid में आ रहा हो या solid से gas में जा रहा हो ठीक है तो जैसे भी आपको definition suitable हो आप याद कर सकते है ठीक है मैं तो कहूंगा आप यह proper definition जो है एक ही वाली आत कर लो ठीक है उल्टाइगाउस का उल्टाइगार दिना आप ठीक है तो the amount of energy released when one mole of ionic lattices forms from its gases constant ion ठीक है energy release और इसको ध्यान रखना अभी इसका जो born neighbor cycle है born neighbor cycle में यादे clear हो जाएगा आपको ठीक है तो यह हुआ हमारे पास lattice enthalpy तो next देखते हम born heber cycle ठीक है यह वैसे topic thermodynamics का है मगर क्योंकि हम lattice enthalpy पढ़ रहे है और आनिक जो born dogs का topic पढ़ रहे है तो उसके relation में ही आएगा यह तो इसको इसी में पढ़ लेते हैं देखो मेरे पास sodium होता है sodium कैसे पाया जाता है इस दुनिया में solid की form में or chlorine sodium gas की form में पाया जाता है और यह दोन्हों react करके क्या बनाते है NaCl solid बनाते है ठीक है अब देखो सोचो just simple example कि अगर आपके पास NaCl solid है sodium पढ़गा आपके आपके पास chlorine gas मिला दिया तो क्या आप NaCl पालोगे बिल्कुल नहीं मिलेगा आपके NaCl तो बनने का जो प्रोसेस है वो पुरा follow करने पढ़ेगा तब जाके आपके पास NaCl बनेगा अलग-अलग उसमें energy release होंगी अलग-अलग energy required होंगी तो कौनकोंसी energy है उसको हम देखने वाले हैं और उसका जो total sum होता है वही क्या होता है bond-eva cycle होता है तो यहाँ पर NaCl क्या हो रहा है NaCl form हो रहा है तो delta F क्या लगाएंगे हम formation formation F NaCl है तो delta H F formation के लिए देखो तो सबसे पहले stress में होगा क्या कि तो sodium solid है यह किसमें connect होगा sodium gas में convert होगा तो जब sodium solid gas में convert हो रहा है तो यहाँ पर enthalpy involved होगी that is delta H sublimation ठीक है कोई भी अगर solid वो directly gas में convert हो रहा है without undergoing to liquid state that is called sublimation तो यहाँ पर जो sodium solid है कहां जा रहा है sodium gas में जा रहा है तो यहाँ पर क्या लगेगा enthalpy of sublimation लगेगा फिर जो sodium gas है क्या करेगा यह convert होगा sodium iron में तो यहाँ पर क्या लगा ionization enthalpy लगा ठीक है अब sodium जो आ चुका है यह sodium iron gases form में आ चुका है ठीक है अब देखो chlorine जो है balance कर लो इसे यहाँ पर half लगा दो chlorine जो है पहले क्या होगा तो chlorine में क्या है दो bond है CL और CL इसके बीच में एक bond बन रखा है तो मुझे पहले क्या करना पड़ेगा मुझे को यहाँ पर एक ही chlorine चाहिए तो मुझे क्या करना पड़ेगा पहले इस bond को break करना पड़ेगा तो यहाँ पर सबसे पहले जो enthalpy लगेगी delta H कौँसी लगेगी bond dissociation enthalpy BDE ठीक है bond dissociation enthalpy और यह किस में convert हो जाएगा CL में convert हो जाएगा ठीक है और क्योंकि यहाँ पर दो chlorine थे हाफ लगावत है यहाँ तो यहाँ पर किसे multiply कर दो हाफ से कर दो ठीक है तो we can easily write it as half bond dissociation enthalpy ठीक है अब मेरे पास क्या आ चुक है single chlorine का atom आ चुक है जो की gas form में है अब यह जो chlorine का atom है क्या कर रहेगा यह CL माइनस में convert होगा और CL माइनस में convert होगा तो इसने क्या है कि electron gain किया है तो यहाँ पर कौन सी energy लगेगी electron gain enthalpy लगेगी ठीक है इसने electron लेके और कहाँ चला गया यह CL माइनस gas में चला गया अब देखो Na gas की form में है Cl gas की form में है दोनों मिलेंगे तो क्या बना लेंगे NaCl gas बना लेंगे जब NaCl gas बन गया तो कुछ का structure होगा कुछ structure भी होगा gas form में gas form में structure होता ही नहीं अब क्या होगा यह convert होगा किसमे NaCl solid में तो जब NaCl solid कोई भी solid बनता है तो solid का कुछन को structure होता है, उसी structure को कहते है lattice, तो NaCl जो गया से, convert होगा NaCl solid में, तो यहाँ पर जो energy लगेगी, that is called lattice enthalpy, ठीक है, तो देखो, NaCl के form होने में, NaCl के form होने में, कौन कौन से energy लगी, सबसे पहरा लगा delta H, sublimation, ठीक है, फिर लगा, anasian enthalpy, फिर लगा, अगर मैं Na को, Na gas में convert कर रहा हूँ, Na solid को, मैं convert कर रहा हूँ, Na gas में, तो देखो, मुझे बाहर से देनी पड़ीगी energy, तो जब हम energy बाहर से देते हैं, तो उस case में, जो sign अब कैसा आता है, positive, इसके लगाया है, positive, इसके लगावा, अनेशन enthalpy, इलेक्ट्रोन निकालने के लिए भी क्या करना पड़ता है, मुझे, जो first अनेशन enthalpy है, वो positive ही होती है, ठीक है, और जो second और third होती है, इससा भी positive होती है, ठीक है, जो अनेशन enthalpy है, वो ही positive होगी, इसके सामने, positive काया, अब chlorine जो है, मुझे क्या करना है, chlorine का bond तोड़ना है, तो bond तोड़ने के लिए भी क्या करना पड़ेगा, जब बाहर से इसको देनी पड़ेगा energy, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, half bond dissociation enthalpy, bond dissociation enthalpy भी क्या होगी, positive होगी, क्योंकि, जो bond हो ब्रेक हो रहा है, और ब्रेक होने के लिए में का करना पड़ेगा, बाहर से energy इसको देनी पड़ेगी, ठीक है, next राता है, electron gain enthalpy, अब देखो, जो first electron gain enthalpy होती है, वो negative होती है, ठीक है, तो यहाँ पर sign कॉन सा आएगा, electron gain enthalpy के सामने, negative का आएगा sign, ठीक है, तो sign जो है, वो बहुत important है, धियान रखना, electron gain enthalpy में, sign कौन सा आया, negative, ठीक है, उसके बाद initial gas बन चुका है, और यह कहाँ जा रहा है, lattice, enthalpy लग रही है, और कहाँ जा रहा है, अब देखो, initial gas जो है, इसकी जो energy हो क्या है, बहुत जादा है, energy निकाली, तो जब energy निकाली, तो sign कौन सा आएगा, sign आएगा, negative, ठीक है, तो relative enthalpy किसमे लेंगे है, यहाँ पर negative भी लेंगे, तो अगर बुझे, NACL के formation निकालना है, तो NACL के formation के लिए, देखो energy कौन कौन सी लगी, और कैसे कैसे इसको इसको यूज़ करेंगे, sign का formation क्या होंगे, वो इस तरह से हम इसको निकाल सकते हैं, ठीक है, देखो, यहाँ पर जो हमने एक point लिखाता है, जो third point अगर आप याद रुकरो उसे तो, तो हमने लिखाता, for a stable, for a stable ionic compound, for a stable ionic compound, lattice enthalpy should be more, ठीक है, या we can say, कि more the lattice enthalpy, more will be the stability of ionic compound, कोई भी ionic compound उतना ही ज्यादा stable होगा, जितनी ज्यादा उसकी lattice enthalpy होगी, तो more stable the ionic compound, more will be lattice enthalpy और वाइस वर्सा, तो यहाँ पर, अगर वे पास कोई compound है, जो की, कम lattice enthalpy लेके, solid form में convert हो रहा है, कम lattice enthalpy लेके, solid form में convert हो रहा है, तो उसका जो structure होगा, कैसा होगा, weak होगा, अगर किसी compound ने, बहुत ज़्यादा energy निकाल दी, और बहुत ज़्यादा energy निकाल के, कहाँ पहुंच गया वो, एक लोगर energy state पहुंच गया, तो लोगर energy state पह जाने के बात क्या होगा, compound stable होगा, उसका lattice क्या होगा, strong होगा, तो यही इसमें ध्यान दखना है, कि lattice enthalpy, जितनी ज़्यादा होगी, उतना ही इस compound क्या होगा, stable होगा, ज़्यादा इन्टर सेंस में बोल रहा हो, फिस negative value, क्योंकि lattice enthalpy नेगटिव में होती है, जब हम किसी भी compound को stable करना चाहते है, तो वो अपनी minimum energy state पहोना चाहिए, और minimum energy state पहोगा, तो क्या करेगा, energy release कर गए, more stable state पहोगा, जाला जाएगा, phase बदलेगी, तो हम lattice enthalpy का sign भी change कर लेंगे, अगर मुझे lattice enthalpy लेना है, solid to gas, तो इस तरह से हम रिकालते हैं, formation, ठीक है, एक रिजांपर देख लेते हैं, यहाँ पर, magnesium, solid form में होता है, chlorine, Cl2, gas form में होता है, और यह कहां जाएगा, MgCl2 में जाएगा, ठीक है, अब देखो, इसके लिए मुझे delta H, formation calculate करना है, तो देखो, बहुत सिंपल, सबसे पहले, magnesium जो है, magnesium जो है, क्या होगा, magnesium will convert to, magnesium gas form, यहाँ पर क्या लगा, delta H, sublimination लगा, फिर magnesium gas क्या करेगा, एक electron lose करेगा, कौनसे एनर्जे लगी, IE1, first ignition therapy, फिर magnesium plus क्या करेगा, अपना दूसरा electron lose करेगा, तो यहाँ पर कौनसे एनर्जे लगी, IE2, ठीक है, अब यह आ चुका है, magnesium 2 plus, gas की form में, chlorine का देखते हैं, तो chlorine जो है, इसकी बिजमें तो को bond होता है, chlorine, chlorine, तो पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, bond को break करना पड़ेगा, तो bond को break करने के लिए, कौनसे एनर्जे लगेगी, bond, dissociation, energy, तो bond उट जाएगा, कहां पहुंच जाएगा यह, chlorine में, ठीक है, अब यह chlorine क्या करेंगे, CL- में convert होंगे, और CL- में convert हुए, तो यहाँ पर क्या लगा, electron, gain, enthalpy लगा, ठीक है, दुबार से देखो, chlorine ने क्या किया, gas for में तो पहले से ही था, और इसके बीचे bond बना वाए, chlorine, chlorine का, तो मुझे bond को क्या करना है, तो bond को तोड़ने के लिए, consistency energy, bond dissociation enthalpy, और कुकिश का गए, stoichiometry 1 है, तो यहाँ पर क्या लगा दिए, मैंने 1, तो 1 से बड़पलाइ करेंगे, NaC लिए मैंने क्या लगा था, हाफ लगा था, क्योंकि मुझे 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 दो chlorine चाहिए था, यहाँ पर मुझे दो chlorine चाहिए मैंने दोनों ये लिए हैं साथ में, ठीक है, तो bond dissociation enthalpy लगा और bond dissociation enthalpy लगके, कहाँ पहुँच गया यह, chlorine atom फॉर्म में पहुँच गया, ठीक है, फिर इस chlorine atom क्या करेगा, यह chlorine atom, electron gain करेगा, और gain करके कहाँ पहुच गया, यह chlorine अनायन में पहुच गया, अब देखो मेरे पास जोनों फॉर्म जो हैं, गास की फॉर्म में आ चुकी है, mg2 प्लस और इस Cl-, दोनों कमाइन करेंगे, कमाइन करके क्या फॉर्म कर लेंगे यह, mgCl2, gas form कर लेंगे, और mgCl2 gas कहाँ जाएगा, mgCl2 solid में, तो कौँ से energy लगेगी यहाँ पर, lattice enthalpy लगेगी, तो इस तरह से हम calculate कर सकते हैं, कि lattice enthalpy जो है वो, कैसे निकाली जाती है, ठीक है, अगर मैं इसका पूरा formation लिखूँ, तो वो formation कैसे कैसे आएगा, delta HF, तो क्या क्या लगा यहाँ पर, सबसे पहले, delta H, sublimation लगा, उसके बाद, anation enthalpy 1 लगा, फिर anation enthalpy 2 लगा, यह समक्या करें, energy दे रहे हैं, इसके अलावा, bond dissociation, enthalpy लगा, यहाँ पर वो हमने क्या किया है, energy दी है, अब देखो, electron gain enthalpy, देखें उसके बाद, electron gain enthalpy, तो electron gain enthalpy, जो होता है, chlorine का negative में होता है, तो यहाँ पर, साइं कौन सा आएगा, negative, और, कितने आटेम के लिए निकाल ले हैं, दो आटेम के लिए निकालने हैं, तो यहाँ पर क्या लगएगा, 2, 2, into electron gain enthalpy, क्योंकि हम एक item के लिए, एक electron gain enthalpy, दो item के लिए, दो electron gain enthalpy, क्योंकि मुझे आपर, chlorine कितने चाहिए थे, दो चाहिए थे, ठीक है, उसके बाद, minus, lattice enthalpy, ठीक है, तो इस तरह से हम, निकाल सकते हैं, total, कि कैसे हम, किसी भी compound के लिए, total energy निकाल सकते हैं, ठीक है, यह जो पूरा process समझाया आपको, this is the bond neighbor cycle, ठीक है, यहाँ पर क्या होता है, आपको जो यह values है, delta sublimation, anisal enthalpy की value, bond distribution enthalpy की value, electron enthalpy की value, lattice enthalpy की value, और enthalpy of formation, इन में से आपको, कोई भी एक value missing रहेगी, आपको उसको calculate करना होगा, तो तरीका यही रहता है, ठीक है, तो इसको एक बार दुबार से देख लेते हैं, anisal का bond neighbor cycle इस्ते रहे से था, पहले anisal को sublimate किया, anisal को anis किया, chlorine को पहले bond तोड़ा उसका, फिर उसमें electron gain कराया, और बाद में कराया, यह latest बन गया उसका, तो data है चाफ कैसे निकाल आता उसका, sublimation plus anisal enthalpy plus bond distribution enthalpy, electron gain enthalpy नेगटिव में होता है, इसलिए negative आया हुआ है, latest enthalpy नेगटिव होता है, इसलिए negative आया हुआ है, इसके लावा अगर magnesium chloride का देखें, तो magnesium chloride में क्या है, mg2 plus में होता है, तो इसमें मुझे IE1 और IE2, दो बार लगाना पड़ेगा, anisal enthalpy, इसके लावा क्लोरीन जो हैं आपर, मुझे दो चाहिए, तो इसलिए मैंने, दो बार electron gain enthalpy लगाए हुआ है, ठीक है, calculate कर लेंगे, तो sublimation plus dono anisal enthalpy, plus bond dissociation enthalpy, इसके लावा, दो बार electron gain enthalpy, और एक बार lattice enthalpy, ठीक है, इस तरह से हम calculate कर सकते है, bond dissociation enthalpy of, any any compound, और we can say, कि the amount of energy released, or the lattice enthalpy of formation, enthalpy of formation for a, any compound, ठीक है, तो यह bond neighbor cycle होता है, ठीक है, तो, यह जो topic पढ़ा हमने, तो देखो, finally summarize करते हुए, जो हम पढ़ रहे थे topic, ठीक है, वो क्या पढ़ रहे थे, कि, एक stable any compound, बनने के लिए, condition क्या कहोने चाहिए, और एक, अच्छानी compound, कब बन जाएगा, तो तिन condition देखी थी हमने, इसके लिए पहला, जो any any enthalpy होने चाहिए, जो अच्छा any compound बनेगा, दूसरा, जो electron gain enthalpy होने चाहिए, वो कैसी होने चाहिए, high with negative value, electron असानी से, accept कर लइना चाहिए, atom को, इसके लावर, जो latest enthalpy होने चाहिए, जो कैसी होने चाहिए, high, तो अगर ये तीन criteria satisfy होते हैं, तो जो compound एक ऐसा होगा, एक बहुत अच्छा है stable ionic compound बनेगा, ठीक है, next topic देखते हैं, factors on which latest enthalpy depends, वो ऐसे कौन-कौन से factors है, जिनके उपर जो latest enthalpy होग डिपेंड करती है, latest enthalpy अभी हमने समझ लिया, कि latest enthalpy क्या होती है, तो अब ये देखेंगे हम कि वो कौन-कौन से factors हैं, जिनके उपर जो latest enthalpy है, वो depend करती है, ठीक है, तो definition तो अबने देखी लिए थी, कि latest enthalpy क्या होती है, अब देखेंगे factors कौन-कौन से effect करते हैं, तो first one is, more the charge on cation, more will be latest enthalpy, cation के उपर जितना ज्यादा charge होगा, latest enthalpy क्या होगी, उतनी ही ज्यादा होगी, ठीक है, means, जिस चार्ज है, on cation, it is directly proportional to the lattice enthalpy, जितना ज्यादा charge cation पर, उतनी ही ज्यादा lattice enthalpy, क्योंकि अगर कोई छोटा compound है, छोटा cation है, और एक भी बड़ा cation है, तो आपको सोचो, कि एक compact structure conform कर सकता है, बड़ा जब compound cation है, वो structure form करना है गए, तो उसके बीच में जो gaps है, gap क्या होगी, बहुत जादा जादा gap होगी, जिपर जो छोटा है, उसके बीच में जो gaps होगी, क्या होगी, बहुत कम-कम gap होगी, तो एक जो छोटा structure है, और विकें से जोटा cut iron, वो क्या कर सकता है, एक बहुत जी stable structure बना सकता है, और जो जिपर बड़ा होगा, उसके बीच में जो gaps होगी, बहुत जादा होगी, lattice का होगा, बहुत बेकार बनेगा, ठीक है, less will be lattice enthalpy, ठीक है, तो यहाँ पर size और lattice enthalpy में comparison करें, तो कैसे वरी करता है, inversely, अगर size बहुत जादा है, देखो, size अगर बहुत बड़ा है, तो अगर size बड़ा है, तो lattice क्या होगा, बहुत बेकार बनेगा, तो lattice enthalpy क्या होगी, कम, ठीक है, जो हमें कटाइन वाला पड़ा जाएं, तो इसका उल्टा है, ठीक है, देखो, कटाइन में, चार्ज इतना ज्यादा होगा, more the charge, more the z effective, और जितना ज्याद ज्याद ज्यादा, चोटा हो जाएगा, और size चोटा, तो lattice enthalpy क्या होगी, ज्यादा, ठीक है, दुबार से बोल रहा हूँ, अगर 4 ज्यादा होगा, तो z effective value ज्यादा, और z effective ज्यादा, तो size चोटा, और size चोटा, तो lattice enthalpy more, उसका उल्टा क्या है, ये वाला, अगर size बड़ा होगा, तो nucleus से distance क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, खीची नहीं पाएगा, lattice strong होई नहीं पाएगा, तो lattice कैसा होगा, weak होगा, ठीक है, तो अगर मैं एक जगह इसको लिखनू दोनों को, कि जो lattice enthalpy है, ये किसको पर depend करती है, directly proportional to the charge, and inversely proportional to the size, तो ये बहुत important है, दोनों बात धिध्यान रखनी है, MCQ में question आता है, like इससे related question देख लिएते हैं, कि मेरे पास, ये metal fluorides है, ठीक है, तो metal fluorides में बताना है मुझे, कि इसमें जो highest, lattice enthalpy है, वो किसकी होगी, ठीक है, देखो, fluorine सब में common है, तो इससे काटो, क्या बचा, sodium plus form में है, magnesium 2 plus की form में है, और aluminium 3 plus की form में है, तो चार्ज किस पर ज़्यादा है सबसे, तो चार्ज ज़्यादा है सबसे अलुमिनियम पर, ठीक है, तो जब चार्ज अलुमिनियम सबसे ज़्यादा है, तो सबसे ज़्यादा, जो lattice enthalpy है, किसकी ज़्यादा होगी, सबसेद लेटेस अंथेल्पी होगी KY- Agrownibile compound की, ठीक है? तो order क्या बनेगा? ये गलिमिनियम की लेटेस अंथेल्पी है सबसे जाधा और sodium की क्या होगी सबसे कम होगी ठीक है? इसे इसे related question number 2 देखते हैं, sometimes oxides है same वही oxygen है, काटो इसे, हटाओ तो sodium प्लस वन की फॉर्म में मागनेशन 2 प्लस, aluminium 3 प्लस more the charge, more will be lattice enthalpy तो किसकी ज्यादा aluminium की ज्यादा, sodium की कम ठीक है तो देखो इन दो कोशन में कैसे move किया हमने इन दो कोशन में move किया हमने period में तो period में जाते हुए हम क्या देख रहे है चार्ज देख रहे है तो period में जाते हुए size भी क्या होता है कम होता है मगर यहाँ पर हम charge जो है वो उसको देखेंगे क्योंकि charge is more dominating as compared to size, ठीक है चार्ज जो size में से अगर हमें पता लगाना रहे, तो charge जो size में से हम हमेशे किसको consider करेंगे we will consider था charge, ठीक है third question देख लेते है like में पास lithium oxide है और lithium nitride है ठीक है, अब देखो lithium यह सो common है, lithium को हटा हो, तो मेरे पास क्या बचा oxide है और nitride है, अब देखो इसमें जो charge है, वो ज़्याद है means इसका जो size है, क्या होगा बड़ा होगा, और lattice enthalpy और size का कैसा relation देखा था हमने, inverse देखा था means, अगर size बड़ा तो lattice बिकार और lattice बिकार तो इस case में ज़्यादा होगा lithium oxide का as compared to nitride ठीक है एक और देख लेते है, question question 4 like इस case में halogen से ले लेता हूँ sodium common है, cut आओ इसे क्या बचा, F minus, CL minus और BR minus, देखो इसमें जो BR minus है BR minus का जो size है, वो क्या है सबसे large size होगा, ठीक है size बड़ा, तो lattice enthalpy size का देखा था relation में ने lattice enthalpy और size इंवस्य बिरी करते है more the size, less the lattice enthalpy तो सबसे ज़्यादा किसकी lattice होगी fluoride की, then fluoride की, और सबसे कम किसकी होगी bromide की, ठीक है एक और question देख लेते है sodium fluoride है और magnesium chloride है अब देखो, इसमें कटाइन भी अलग है और अनानी भी अलग है, इस case में तो दोनों चीज़े अलग हो जाएंगे, अगर मैं दोनों factor लगाऊँ देखो, latest enthalpy मैंने कैसे देखा था charge और size इस तरह से मैंने comparison किया था, मगर इस case में देखो अगर आप इनको लगाऊगे तो दोनों बें आंसर अलग लगाएगा लाइक सबस्पोस करो कि मैं कटाइन को लेता हूँ, पहले कटाइन, Mg2+, और sodium अब देखो, magnesium को जो charge ज्यादा है, इसके according, lattice enthalpy किसकी जाना हो चाहिए magnesium वाले की ज्यादा होने चाहिए, तो ये पहला आजाता है अगर मैं, anion को consider करूँ, तो Cl- और F- है मेरे पास, तो MgCl2, इस वाले केस में, और इस वाले केस में आंसर क्या आ रहा है, fluorine वाला compound means, NaF, देखो, एक केस में आंसर MgCl2, एक केस में आसर NaF, अब क्या करें, ठीक है, तो देखो, जभी भी ऐसा केस आ जाए, तो हमेशा कौन जीतेगा, आप तो पहले भी बताया, कि जभी भी चार्ज और साइस में से मुझे consider करना रहे, कि मैं किसको consider करूँगा अपना आंसर निकालने के लिए, तो क्या होगा हमेशा, चार्ज विल विन, ठीक है, तो इस केस में, आंसर किसे निकाला जाएगा, चार्ज के कोड़ी निकाला जाएगा, ठीक है, देखो, नाइस में क्या देख रहा था मैं, साइस देख रहा था, क्टाइंस में क्या देखते हैं, क्टाइंस में देखते हैं, चार्ज, तो कर्टाइंस में चार्ज देखा जाएगा, तो इस case में, अगर मैं NA plus और Mg 2 plus की बात करूँ तो चार्ज किसका ज्यादा, magnesium का, इसलिए magnesium का lattice ज्यादा strong होगा, तो answer क्या होगा, NAF का lattice enthalpy कम होगा, और Mg 2 का lattice enthalpy ज्यादा होगा, तो this is very important concept, तो उसको ध्यादा रखना है, ठीक है, तो यह थे हमारे उपर, हमारे पास कुछ lattice enthalpy के उपर, question, ठीक है, so बहुत important है ध्यादा रखना है, तो अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया, chapter में, एक बार उससे summarize कर लेते हैं, तो टोपिक स्टाट किया था हमने chemical bonding के साथ, तो chemical bonding में हमने bond को classify किया था on the basis of energy, तो तीन प्रकार के bond हम कर सकते हैं, इसमें energy 8 kN per mole से कम होती है, 8 to 42 होती है, और more than 42 होती है, Less than 8 वाले में आ जाते हैं हमारे डाइपोल, डाइपोल इंट्रक्शन, आयन इंडूस डाइपोल, लनन फोर्सिस वगरा वगरा, 8 to 42 में आ जाते हैं हमारे पास hydrogen bond, इसके अलावा, more than 42 में आ जाते है, ionic, covalent, coordinate, ठीक है, तो हमने energy bond स्टाट किया था, तो पहले देखी थे हम हमने ठीक है, कुछ ions जो थे, cut ions थे, वो देखे थे हमने, इसके अलावा, जो topic, अभी तक हमने किया, वो था, most important, the condition to form ionic bond, तो ionic bond के बंदे के लिए तीन condition होती है, पहला, कि जो ionic enthalpy है, it should be low, electron enthalpy, it should be high, ठीक है, और third क्या था, more than latest enthalpy, more than stability of the ionic bond, उसके बात हमने देखा था, latest enthalpy और latest enthalpy के उपर हमने इसके उपर पुरा bond neighbor cycle और उसके उपर कुछ कोशन किये थे, तो देखो, latest enthalpy क्या होता है, amount of energy released, when one mole of ionic lattice is formed from its gaseous ion, ठीक है, latest बनाने में, जितना energy निकला, that is called latest enthalpy, ठीक है, उसके बाद, latest समझाता हमने क्या होता है, ठीक है, उसके बाद हमने bond neighbor cycle किया था, bond neighbor cycle में दो example देखे थे, NACL का, और MGCL 2 का, ठीक है, और यह summarize रहन है उसका, ठीक है, किसी भी ionic bond को बनने के लिए, ionic bond को बनने के लिए, तीन condition, अनिक अन्धियलपी, least होने चाहिए, electron enthalpy, high unit, ठीक है, उसके उपर हमने देखे थे, कि कौन कोन से factors हैं, जो कि latest enthalpy को effect करते हैं, तो पहला था, दो यह important है, factors कोन से latest enthalpy को effect करते हैं, तो पहला जितना ज्यादा charge होगा, उतना ज्यादा lattice enthalpy होगा, ठीक है, more the charge, more will be lattice enthalpy, next देखा था size, size अगर बड़ा होगा, तो latest बहुत ही बिकार बनेगा, ठीक है, तो size और lattice में क्या relation होता है, inverse होता है, तो अगर इसको summarize करके देखें, तो इस तरह से बनता है, lattice relative proportion to charge, lattice inverse proportion to size, ठीक है, इसको पर हमने फिर question देखे थे, यहाँ पर मैंने charge को consider किया थे, इस वाले question में, aluminium का charge ज्यादा था, तो इसलिए aluminium का lattice strong, इस वाले case में, very simple, aluminium का charge ज्यादा, तो aluminium का lattice strong, इस वाले case में, size देखा था हमने, तो oxygen का size छो इस वाले case में, size बड़ा था, bromine का, इसलिए उसका lattice बेकार था, fluorine का size छोड़ा था, इसलिए उसका lattice का हुगा, strong, तो यहाँ पर, अगर मैं charge consider करेंगे, तो answer रहा रहा था, और size consider करेंगे, तो answer रहा रहा था, तो यहाँ पर मैंने यह सीखा था, कि अगर charge और size में से race लग consider करेंगे, तो इसलिए, क्योंकि magnesium पे चाल ज्यादा आ रहा था, इसलिए answer क्या था, answer is magnesium chloride, ठीक है,